इंदुस्तान को आजाद, आजादी को मुकंबल आज 75 साल हो गए और आज बुड़े मुल्क ने और माले गाउँ शहर ने बड़े पैमाने पर खुशी बनाई, जश्न मनाया, मैं तमामी लोगों को मुबारक बात देता हूँ और तमामी माले गाउँ शहर की आवाम से, नौजवानों से, बजर्गों से, माबहिनों से और खास तोर पर छोटे छोटे मासूम बच्चे तल्बा वटालबात से मैं अपील करता हूँ के हर घर जंडा पहुचा, बच्चों के हाथ में जंडा है, ललकियों के हाथ में है, माबहिनों के हाथ में, बजर्गों के हाथ में है, नौजवानों के हाथ में, बली तैदाद में जंडा आज नज़र आया, हम इस खुशी के मौके पर, ये चीज ना बुले, के हमारे अंदुस्तान का जो जंडा है, जिसको आज हमने सुबा सलाम किया, कई उसकी बेदभी ना हो, उसकी तोहीन ना हो, कि सलक के उपर, गड़र के अंदर, रास्ते के उपर, कि जंडा पड़ा ना रहे, इसका ख्याल रखा जाए, इतियास से ये जंडा जो आज हमने जश्न मनाया अपने घर के अंदर इफाज़त से जंडा रखे, ये बात का ज़रूर ख्याल रखना पड़ेगा, ना तो इसके अगर तोहीन होगी, तो ये बड़ा गुना है, कानूनी तोर पर, इसके लिए मैं शहर के आवाम से अपील करता हूँ, इस बात का ख्याल रखाए आ मेरी जमीन हदूब मेरी, मेरी नस-नस में तेरा इश्क बहे, फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहे ये जबस है तेरा, साथे सुहे तेरा, तुझे है तोरा ये जबस है तेरा, ये जबस है तेरा, ये जबस है मेरी दुहर है, ओ रबा मेरे है कोई कलिवा पड़ू ओ बुदता हो ये ओ जिंदेगी हसे मर हम बन जाए फून मेर मा तेरी नदियों में बहचामा तेरे खेतों में लगरावा इतनी सी है दिल की आरिजू के स्थी के स्थी के स्थी के स्थी तुम्री क्या गोड़ू तेर मुस्कुराए गंडिया तेर में जीती जाए गंडिया जो साथ देशा रंडिया तेर मुस्कुराए गंडिया सारे जहां से अच्छा हिंदु सता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा ए मेरी जमी अफसोस नहीं जो तेरे लिए सादर्द से महफूज रहे तेरी आन सदा चाहे जान मेरी ये रहे न रहे आ मेरी जमी में हदूब मेरी मेरी नस-नस में तेरा इश्क बहे फीका ना पड़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहे बचर के उसमें तेरा सादेश है कुछ है कराण यह अंधे नहें चक्त कूट नहीं सत्त यह जवर्स है माले गाउं शहर जिला राश्टवाजी कॉंग्रेस पाइटी के तमामी होदेदारान कारे अद्देक्स, तमामी विंग सेल के अद्देक्स, तमामी होदेदारान मैं मालेगाओं शेहर जिल्ह राज्टवाजी कॉंग्रेस पाइटी की जानिब से शेख रसीज साहब की जानिब से और मेरी जानिब से गुरुस्तान की सेकुलर आवाम तो बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करता हूँ और आज पूरा देश जश्न मना रहा है 75 साल आजादी को मुकमल आज हो रहे है और ये बहुत फक्र की बात है, गर्व की बात है कि पूरी दुनिया में सबसे बड़ा सेकुलर मुल्क को हमारा देश है, इंदुस्तान है और दुनिया के अलग-अलग मुमालिक जब उनकी घटना बदलते है जब वो देश सेकुलर बनता है जैसे हमारे सामने एक मिसाल है नेपाल की तो हिंदुस्तान में आकर वो सिखते है कि हिंदुस्तान कैसा जमूरी मुल्क है यहां का निजाम कैसा चलता है यहां का सिस्टम कैसा चलता है यह हमारे लिए बहुत फक्र की बात है अगर आज की हुकुमत या आज के एक्तिदार के लोग अगर इसका क्रेडिट लेते हैं तो यह बिल्कुल गलत बात है आज से 75 साल पहले हिंदू-मुस्लिम-सी किसाई और हमारे उल्माओं ने हमारे उस वक्त के नेताओं ने इस मुलकों को आजाद करने के लिए जो कुर्बानिया दी अपनी जान की कुर्बानिया दी अपनी माल की कुर्बानिया दी कई सालों तक अंग्रेज हुकूमत ने जेल के अंदर उनको कैद किया और उसके बाद जाकर हम लोगों को मुकमल आजदी मिली लेकिन आज जो इस मुलक के अंदर इस देश के अंदर चल रहा है ये बहुत अफसोस के साथ ये बात कहना पड़ रही है कि आज से 75 साल पहले जो हिंदो मुस्ली मिक्ता थी जो सभी समाज सभी धरम के लोगों ने मिलकर ये देश को आजाद किया था लेकिन आज हम और आप देख रहे है और दुनिया देख रही है और हमको जब बाहर के मुमालिक जब हमारे मुलकों के तालूक से जब बात करते है या इंटर्फेर करते है तो हमको तुक होता है कि एक समाज के साथ नाइंसापी मुलकों के अंदर हो रही है तो बाहर के मुलकों को बुलना पड़ता है कि ना इंसापी ना किया जाए जुल्म जास्ति ना की जाए ये बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज वो दिन भी हम देख रहे है मैं आप लोगों को मालेगाओं शहर की आवाम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आज हम लोगों को ये एक करना है ये संकल्प लेना है कि ये मुलकों के सम्मिदान को बचाने के लिए इस देश के सेकुलरिजम को बचाने के लिए हम सब को आवाज उठाना पड़ेगी और ये देश को मजबूत करना है आप लोग देख रहे है कि इस मुलकों के चीप चेस्टिस सुप्रीम कोड के रमना साहब ने एक दिड़ मैना पहले ये कहा कि ये बहुत अफ्सोस की बात है कि मुलकों के अंदर सेकुलर पाटियों को दवाया जा रहा है तोड़ा जा रहा है ये मुलकों के लिए ठीक बात नहीं है सेकुलर पाटियों भी मजबूत होना चाहिए एक्तिदार के लोग भी मजबूत होना रहना चाहिए जब जाकर ये मुलकों चलेगा इससे पहले भी 2018 में चार जैज सुप्रीम कोड के बाहर आए और उन्होंने कहा कि हमारे उपर तबाव आ रहा है ये कभी इस 75 साल की तारीक में ऐसा नहीं हुआ जो आज इस मुलकों के अंदर 2014 के बास से हो रहा है तो आज सिर्फ हम लोगों को मैं आप लोगों को सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आज भी ये मुलकों सेकुलर है आज भी यहां के हिंदू, मुस्लिम, सिक, हिसाई जो आवाम है वो सेकुलर है उसकी दलील ये है कि 2014 में आज के एक्तिदार के लोग 2014 में भी एक्तिदार में थे तो उनको सिर्फ ओर्ट जो मिला था 31 परसंड ओर्ट सिर्फ मिला थे 31 परसंड और 70 परसंड ओर्ट आज के एक्तिदार के लोगों के खिराप में इस मुलकों की आवाम ने ओड़ दी थी अलग-अलग सेकुलर पर्ट ये कोट मिला था 2014 में भी 2019 में भी ये मुलकों की आवाम ने आज की सरकार के खिलाप में ओड़ दिया इसका मतलब इस देश के अंदर आज भी यमुरियत जिन्दा है आज भी लोकतंद्र जिन्दा है आज भी सम्मिदान को मानने वाले जिन्दा है तो मायूस होने की जरुवत नहीं है हुकुमत आती है और हुकुमत जाती है लेकिन आवाज उठाना वक्त की जरुवत है इस मुलकों को बचाने के लिए सम्मिदान को बचाने के लिए जो हमारे उल्माओं ने जो हमारे नेताओं ने उस वक्त के हिंदू, मुस्लिम, सी, किसाई सब समाच, सब धर्म के लोगों ने इस मुलकों को अजाद करने के लिए अपनी गुर्बानिया दी आज वक्त की जरूवत है कि आज उनकी गुरुमानियों को याद करते हुए इस मुलकों को बचाना आज वक्त की जरूवत है आज अगर सरकार के खिलाप कोई बोलता है तो वो देश दुरई हो जाता है देश के गतार हो जाते है और जो सरकार की हमायत में बोलता है उसको शटपिगिड मिल जाता है कि तुम देश भक्त हो दो शटपिगिर मिलता है देश भक्ती का बैराल आज कोई हम खलल पजा नहीं करना चाहते है सरकार की पॉलिसी पर क्योंकि यह देश एक होना रहना चाहिए यह देश हम सब का है सब हिंदुस्तानियों का है लेकिन जब वक्त आएगा तो जरूर यह सारी बाते हम लोग आगे बो आज मैं तमामी लोगों को 75 साल मुकमल हुए इंदुस्तान की आजादी को मैं आज 15 अगश्ट इस आजादी के दिन पर आप तमामी लोगों को बहुत-बहुत मुबारक बात पेश करता हूं मुझे उम्मीद है इस मुलकों के सम्मिधान को बचाने के लिए इस मुलकों के स कायम रहे इसके लिए हम सब मिलकर काम करेंगे बहुत-बहुत मुबरक बार